आज मैं आपको अपने घर पे लगे नींबू के प्लांट का अपडेट दिखाने वाला हूँ। यदि आप हमारे कंटिन्यू व्यूअर होंगे तो आपको याद होगा, मैंने पिछले साल ये नींबू का प्लांट को लगाया था और ये काफ़ी अभी बड़े हो गए हैं और इसमें ढेर सारे नींबू लगे हुए हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से नींबू प्लांट का केयर करना चाहिए और मैं क्या-क्या इसमें फर्टिलाइज़र डालता हूं, सारा कुछ जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट देने वाले हैं। तो सबसे पहले आप मेरे नींबू के प्लांट में लगे नींबू को देख सकते हैं। यहाँ पे एक नींबू लगे हैं, एक, यहाँ पे दो, तीन, चार, और फिर अंदर की तरफ है और इधर भी दिखाऊंगा तो दो इधर लगे हुए हैं, इधर से एक दो अभी आ रहे हैं, यानी कि अभी दस नींबू लगे हुए हैं बिल्कुल अच्छे से। और इसको मैंने लगाया था इस तरीके से अठारह इंच के ग्रो बैग में। तो इस नींबू प्लांट का जो लाइफ साइकिल है ये दूसरा साल चल रहा है अभी, और हम इस ग्रो बैग के अंदर यानी कि अठारह इंच के ग्रो बैग के अंदर एक साल और रखेंगे। तीन साल के बाद हम इसको बड़े से ग्रो बैग में ट्रांसप्लांट करेंगे, जिसका कि साइज जैसे मैंने आपको दिखाया था पंद्रह इंटू पच्चीस के ग्रो बैग का साइज में लगाएंगे। तो फिलहाल यदि आप न्यू नींबू के प्लांट इस तरीके से छोटे नींबू के प्लांट को लाए हुए हैं मार्केट से और इसको लगाना चाहते हैं तो फिलहाल आप दो से तीन साल तक के लिए अठारह इंच के ग्रो बैग में लगाएंगे। उसके बाद हम लोग बात करें नींबू प्लांट में कौन कौन सा फर्टिलाइज़र डालना चाहिए। तो नींबू प्लांट में फर्टिलाइज़र के तौर पे यहाँ मैं आप कंप्लीट देख सकते हैं, हमने जो है इसको सोयल लगा सोयल से लगाया था। और फर्स्ट टाइम जब आप नींबू प्लांट को लगाएंगे तो उसमें फिफ्टी परसेंट सोयल और फिफ्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट का मिक्सचर डालेंगे। उसके बाद आपको महीने डेढ़ महीने में एक बार जो है वर्मी कंपोस्ट ज़रूर डालना है ताकि आपके प्लांट हरा भरा रहे, उसमें किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। वर्मी कंपोस्ट के अलावा आप जो है गोबर की बनी हुई खाद, घर पे जो गोबर की बनी हुई खाद भी डाल सकते हैं, सूखी पत्ती डाल सकते हैं। जैसे कि आप अपने टेरेस गार्डन पे बहुत सारे प्लांट लगाए हुए हैं, उसके जो पत्ते सूख जाते हैं वो पत्ते को भी आप इसमें डाल सकते हैं एज ए फर्टिलाइज़र के तौर पे। टाइम टाइम पे आपको जो है इसमें इप्सम सॉल्ट का यूज करते रहना चाहिए। इप्सम सॉल्ट का यूज इसीलिए करना चाहिए ताकि पत्ते में मैग्नीशियम, प्लांट में मैग्नीशियम की कमी ना हो, हमारा प्लांट हमेशा हरा भरा दिखे और आपके प्लांट में किसी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक ना हो। इसके लिए आप तीन महीने में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे। तो एक छोटा सा अपडेट था हमारे नींबू प्लांट से रिगार्डिंग। अगर आप अपने घर पे टेरेस गार्डनिंग करते हैं या फिर नींबू के प्लांट लगाए हुए हैं, यदि कोई नींबू के प्लांट से रिगार्डिंग क्वेश्चंस है तो आप हमारे इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करेंगे। यदि आप इस तरीके का फ्रूटिंग प्लांट लेना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम में मैसेज करें, मैं आपको बता दूंगा कि कहां से नींबू प्लांट या फिर अदर फ्रूटिंग प्लांट लेना चाहिए जो कि आपके प्लांट अच्छे से सभी प्लांट ग्रो करे। तो फिर मिलते हैं हम लोग इस तरीके का नेक्स्ट कोई अपडेट लेकर के गार्डन का।